हेलो, पिछली वीडियो में हमने फॉर लूप, वाइल लूप और do while loop के बारे में जाना। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी हुई है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इन वीडियो को देख सकते हैं। आज हम इस वीडियो में foreach loop के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे foreach loop. तो इसकी डेफिनेशन है, foreach loop array के साथ यूज़ किया जाता है। इसके बाद हम यहाँ पे foreach loop का सिंटैक्स जानेंगे। तो ये foreach loop का सिंटैक्स है। foreach ये लिखेंगे, इसके बाद राउंड ब्रेसेस में वेरिएबल एरे, इसके बाद यहाँ पे एज लगाएंगे और इस यहाँ पे लिखेंगे वेरिएबल वैल्यू। इसके बाद राउंड ब्रेसेस को यहाँ पे क्लोज कर देंगे। इसके बाद करली ब्रेसेस इसको ओपन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज कर देंगे। तो ये सारा जो है ये foreach loop का सिंटैक्स है। इसके बाद हम इसको प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। Write a program to demonstrate the use of foreach loop. तो ये प्रोग्राम हमने नोटपैड पे लिखा हुआ है। यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है डॉक टाइप HTML, इसके बाद HTML, इसके बाद बॉडी, इसके बाद हेडिंग स्टार्ट की हुई है H1, इसके बाद php को स्टार्ट किया हुआ है। और यहाँ पे ये देखो variable x is equal to array, इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रेसेस पे लिखी हुई है वैल्यूज़, जैसे ये देखो ए बी सी डी। इसके बाद यहाँ पे foreach लिखा हुआ है और इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है राउंड ब्रेसेस पे variable x as variable value. तो एज यहाँ पे ये foreach के साथ यूज़ किया जाता है, ये इसका कीवर्ड है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस इसको ओपन किया हुआ है और यहाँ पे इको, इको क्या करना है यहाँ पे वेरिएबल वैल्यूज़। तो वैल्यूज़ कौन सी है, ये ए बी सी डी, ये वैल्यूज़ है, इनको हमने डिस्प्ले करना है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस इसको क्लोज किया हुआ है और इसके बाद यहाँ पे php को क्लोज किया हुआ है, H1 हेडिंग को यहाँ पे क्लोज किया हुआ है, बॉडी को क्लोज किया हुआ हो और लास्ट में यहाँ पे HTML को क्लोज किया हुआ है। तो ये एक foreach loop का प्रोग्राम है। इसको हम यहाँ पे फाइल पे जाके सेव करेंगे। यहाँ पे सेव एज पे क्लिक किया। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सी ड्राइव पे जाएंगे। सी ड्राइव पे जाने के बाद यहाँ पे बाम 64 यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डब्ल्यू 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 फोल्डर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद प्रोजेक्ट फोल्डर पे हमने इसको सेव करके रखना है, तो इसको ओपन करेंगे। ये ओपन किया।
इसके बाद फाइल नेम देंगे, यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया ए एस डी, इसके बाद डॉट, फिर php के एक्सटेंशन लगाएंगे php, ये लिखा। लिखने के बाद हम इसको सेव करेंगे, ये सेव किया। सेव करने के बाद हम इसको मिनिमाइज़ करेंगे नोटपैड को, ये मिनिमाइज़ किया। इसके बाद बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। तो ये जो बाम सर्वर है यहाँ पे ये देखो टास्क बार में आ गया है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसके बाद जाएंगे लोकल होस्ट, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे लोकल होस्ट की विंडो यहाँ पे ओपन हो गई है। यहाँ पे हम ऊपर लिखेंगे ये लोकल होस्ट, ये हम यहाँ पे लोकल होस्ट लिखेंगे। इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश ये लगाएंगे। इसके बाद किस प्रोजेक्ट में फाइल को सेव करके रखा हुआ है उसका नेम लिखेंगे, वो है प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट नेम लिखा। इसके बाद फाइल का नेम लिखेंगे, फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे और इसके बाद फाइल का नेम है ए एस डी, इसके बाद डॉट php ये लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये प्रिंट होके आ गया। ये हमने जो एरे में वैल्यू डाली थी ये देखो ए बी सी डी, तो यहाँ पे आ गया ए बी सी डी, ये वैल्यूज़ आ गई हैं। अगर हम इन वैल्यूज़ के जगह कोई और वैल्यूज़ रखना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ भी वन टू थ्री फोर आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे इसको मिटाया, यहाँ पे लिखा वन, इसके बाद बी, इसको मिटाया, यहाँ पे लिखा टू, इसके बाद यहाँ पे सी, इसको मिटाया, और यहाँ पे थ्री, और यहाँ पे डी, इसको मिटाया, और यहाँ पे लिखा फोर। इसके बाद यहाँ पे हम फाइल पे जाएंगे और इसको सेव करेंगे। ये सेव कर दिया। सेव करने के बाद जब हम यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो एरे में यहाँ पे वैल्यूज़ आ जाएंगी वन टू थ्री फोर। ये देखो इसको करके देखते हैं। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे वैल्यूज़ आ गई हैं वन टू थ्री फोर, ये एरे में ये वैल्यूज़ आ गई हैं। तो यहाँ पे foreach loop जो है वो केवल एरेज के लिए बना है। तो इस तरह से हम यहाँ पे foreach का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने foreach loop के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।